धूप से झुलसी त्वचा या sunburn एक सामान्य स्किन कंडीशन है। यह तब होती है जब आप देर तक तेज धूप के संपर्क में आते हैं या आप धूप में बहुत अधिक समय बिताते हैं। त्वचा पर यह प्रतिक्रिया धूप की अल्ट्रावायलेट किरणों के कारण होती है। Sunburn के कारण आपकी त्वचा लाल हो जाती है, साथ ही त्वचा पर पपड़ीदार और त्वचा में खुजली वाले पैच दिखाई देते हैं। साथ ही sunburn के कारण आपकी त्वचा काली भी पड़ सकती है। लेकिन क्या आप जानते हैं sunburn के बाद कुछ गलतियां आपकी स्थिति और बिगाड़ सकती हैं? जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना। तो आइए जानते हैं आपको sunburn के बाद किन किन गलतियों को करने से बचना चाहिए और साथ ही जानेंगे sunburn को दूर करने के उपायों के बारे में। बहुत से लोग समझते हैं कि sunburn में मेकअप फायदेमंद हो सकता है, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। Sunburn के कारण लाल हुई त्वचा को मेकअप से ढकने से आपको सिर्फ इसे छिपाने में मदद मिल सकती है, लेकिन यह कोई समाधान नहीं है, बल्कि इससे आपकी स्थिति बिगड़ सकती है। जब आप त्वचा पर मेकअप लगाते हैं तो इससे आपकी त्वचा सांस नहीं ले पाती। साथ ही मेकअप लगाने के लिए ब्रश के इस्तेमाल से त्वचा छिल सकती है, जिससे आपकी त्वचा में सूजन और जलन हो सकती है। इसलिए sunburn के बाद मेकअप का इस्तेमाल बिल्कुल न करें। एलोवेरा का उपयोग करना आपकी त्वचा को ठंडक देने और लालिमा को कम करने में मदद कर सकता है, लेकिन बाजार में मिलने वाले ज़्यादातर एलोवेरा जेल में आर्टिफिशियल सामग्री डाली जाती है, जैसे बेंजोकेन या लिडोकेन। इस तरह के एलोवेरा जेल का इस्तेमाल करने से त्वचा में जलन और खुजली की समस्या हो सकती है। इसलिए एलोवेरा जेल को खरीदते समय लेबल की जांच करें। अगर आपके आसपास एलोवेरा का पौधा हो तो आप ताजे एलोवेरा का ही इस्तेमाल करें। टाइट कपड़े पहनने से आप आकर्षक दिख सकते हैं, लेकिन sunburn की समस्या होने पर टाइट कपड़े पहनने से बचना चाहिए। टाइट कपड़े पहनने से धूप से झुलसी त्वचा सांस नहीं ले पाती हैं, जिससे वे जल्दी ठीक नहीं हो पाती हैं। ऐसे में बेहतर है कि आप थोड़े ढीले और कॉटन के कपड़े पहनें। अक्सर लोगों को धूप से आने के बाद सिर दर्द होता है, क्योंकि धूप के कारण आपकी त्वचा डिहाइड्रेट हो जाती है। ऐसे में कॉफ़ी का सेवन करने से आपकी स्थिति बिगड़ सकती है, क्योंकि sunburn से राहत पाने के लिए हाइड्रेट रहना जरूरी है। लेकिन कॉफ़ी पीने से आप डिहाइड्रेट हो सकते हैं, क्योंकि कॉफ़ी पीने के बाद आपको ज़्यादा बार टॉयलेट जाना पड़ता है। इसलिए बेहतर है कि आप कॉफ़ी न पिएं और पानी का अधिक सेवन करें। आइए अब sunburn हटाने में फ़ायदेमंद कुछ घरेलू उपायों के बारे में जानते हैं। जब आप धूप के संपर्क में आते हैं तो आपके शरीर से पसीना निकलता है, इससे आपका शरीर डिहाइड्रेट हो जाता है। शरीर में पानी की कमी की वजह से त्वचा में जलन और सूजन हो सकती है। ऐसे में यह ज़रूरी है कि आप पर्याप्त पानी पीते रहें, इससे आपकी त्वचा को ठीक होने में भी मदद मिलेगी। खीरा हमारे शरीर को ठंडक प्रदान करता है, साथ ही खीरे में एंटीऑक्सीडेंट्स मौजूद होते हैं जो त्वचा की जलन से राहत पाने में मदद करते हैं। सीधे तौर पर इसका सेवन करने से यह आपके शरीर को भीतर से ठंडा करता है। साथ ही खीरे की स्लाइस काटकर उसे त्वचा पर भी लगाया जा सकता है। इसके अलावा आप खीरे का पेस्ट बनाकर इसे अपनी त्वचा पर लगा सकते हैं। Sunburn से राहत पाने के लिए त्वचा पर दही लगाना बहुत लाभकारी साबित हो सकता है। ऐसा इसलिए है क्योंकि दही का पीएच लेवल हाई होता है, जो त्वचा की जलन को शांत करने में मदद करता है और sunburn से राहत प्रदान करता है।
धूप से झुलसी त्वचा पर बर्फ लगाने से त्वचा को नुकसान पहुंचाए बिना जलन और दर्द कम करने में मदद मिलती है, लेकिन बर्फ को सीधे तौर पर त्वचा पर न लगाएं। इसके बजाय आइस पैक का इस्तेमाल करें या आप किसी मोटे कपड़े में बर्फ को लपेटकर भी इससे त्वचा की सिकाई कर सकते हैं। इसके अलावा पानी में बर्फ डालकर नहाने से भी sunburn से राहत पाने में मदद मिल सकती है। ठंडे दूध का इस्तेमाल भी sunburn से राहत पाने के लिए किया जा सकता है। ठंडा दूध लें और एक सूती कपड़े की मदद से इसे त्वचा पर अप्लाई करें। इसे धूप से प्रभावित हिस्से पर तब तक रखें जब तक कपड़े का तापमान सामान्य ना हो जाए। इन बातों का भी रखें खास ख्याल। Sunburn त्वचा पर ज़्यादा ध्यान नहीं देना चाहिए, त्वचा को बार बार नहीं छूना चाहिए और त्वचा को कभी भी खरोंचे नहीं, इससे त्वचा में घाव या संक्रमण हो सकता है। आपको धूप से प्रभावित त्वचा के उस हिस्से पर मेडिकल शॉप पर मिलने वाली किसी भी क्रीम को लगाने से बचना चाहिए। अक्सर काउंटर पर मिलने वाली क्रीम स्टेरॉइडल या कॉम्बिनेशन दवाएं होती हैं जो sunburn को और ख़राब कर सकती हैं। Sunburn को ठीक करने के लिए कभी भी हल्दी जैसे घरेलू उपचारों का उपयोग न करें, ये आपकी समस्या बढ़ा सकते हैं। वीडियो में बताए गए उपायों का इस्तेमाल करने के बाद भी समस्या में कोई लाभ न मिलने पर आप तुरंत किसी त्वचा विशेषज्ञ से परामर्श करें। त्वचा विशेषज्ञ आपकी स्थिति के अनुसार आपको एंटी एलर्जी और एंटी इन्फ्लेमेटरी क्रीम के साथ साथ एंटीबायोटिक दवा दे सकते हैं।